चुडैल ट्रेन और दस बच्चे कुछ दस छोटे छोटे बच्चे अपनी क्लास टीचर हेमा के साथ स्कूल की दरब से ताज महल देखने जा रही थी जिसके लिए उन्हें रात की दस बजे की ट्रेन में जा रहा था बच्चों के माँ बापोंने स्टेशन पर हेमा और पीटी टीचर मोहित के साथ चोड़ कर चले जाते है ट्रेन की इंतजार में बच्चे स्टेशन पर फुटबॉल केलने लगते है तब ही कार्टिक की बॉल जोड से मारने पर एक कांच की बोतल शूट जाती है जिसमें उसे धुआ निकलता है और एक चुड़ल आजाती है अरे कांच इतनी क्या किया देख तुनी बोतल फोटी अच्छा हुआ मैम ने हमें नहीं देखा पन्ना डान पोटी हाँ यार अरे कोई नहीं न एक खाली बोतल ही तो थी शुक्र है अंजाने में ही सही लेकिन इन छोटे छोटे बच्चों ने मुझे यहां से आजाद कर दिया कितने सालों से मैं इस बोतल में कैथ दम घुट रहा था मेरा अन तांत्रिकों को तो मैं छोड़ूंगी नहीं अरे बच्चों इधर आ जाओ और हाथ पकड़ लो सारे बच्चों एक दूसरे का जी से अरे मैडम एक बार ट्रेन में चड़ाने से पहले गिंती कर ले न हाँ हाँ बिल्कुल जल्दी से लाइन लगा लो एक एक बच्चा चलो अब आप सब एक एक करकी ट्रेन में चड़ती जाना मेरी गिंती के साथ एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस मोहित बैग ले लो सारे बच्चे ट्रेन में चड़ गए जी मैडम अरे बच्चे कहा जा रहे हैं, मुझे इनके पीछे जाना होगा इस तरह सारे बच्चे ट्रेन में बैटका शोर मचाने लगते हैं वहीं चुडेल भी उनके पीछे ट्रेन में आ जाती है आखरी चुडेल बच्चों के पीछे ट्रेन में क्यों जा रही थी क्या वो इन बच्चों को मारने जा रही थी या बात कुछ और थी जानने के लिए कहानी में आगे चलते हैं बले बले ते शावा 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 पियो ते कवा कवा आज तो हम घुमेंगे ट्रेन में अहाँ अहाँ यह काना खत्म हुआ पर जर्नी तो अब शुरू होगी मजा दुब तब आएका जब यह ट्रेन चलेगी और उसकी ठंडी ठंडी हवाए खिड़के से हमारी तरफ आएगी पता है मैं कभी भी ट्रेन में नहीं बैठा हूँ पर मैं तो बैठी हूँ मैं पिछले साल ही ममी के साथ कलू मना ले गई थी हाँ तो तू क्यों आई है घर पर ही रहती न क्यों मैं क्यों नहीं आ सकती तुम लोग ही आओगी क्या मैं की साथ अच्छा अब जादा बन मत चुपचा बैठ जा अरे बच्चो बस तुम तो अभी सही शोर मचाने लग गई अभी टाइम लगेगा चुपचा बैठो ओके सारी सर चुडेल उन बच्चों के ट्रेन की सीट के ऊपर ही थी उन्हें देखकर वो कहती है ये बच्चे हसते हुए कितने अच्छे लग रहे हैं इन्हें के बदालत में उस बोतल से आज़ाद हुई हूए मुझे इनका शुकरिया तो करना होगा पर कैसे बच्चे बात करी रहे थे कि मोहन की निज़र चुडेल पर जाती है और चुडेल अपने हाथ के शारे से उसे चुप करा कर अपने पास बोलाती है तबी धीरे से मोहन भूमी के कानों में कहता है भूमी, सीट के अपर देख मुझे चुडेल अँटी दिखाई दे रही है और वो मुझे बुला रही है अरे हाँ वो तो मुझे भी दिखाई दे रही है और मुझे भी बुला रही है लेकिन कितनी दरावनी है तबी चुडल बच्चों को चॉकलेट दिखा कर अपनी सीट पर बुलाती है और बच्चे चले जाते है अरे आंटी क्या ये चॉकलेट हमारी है हम खाएंगे इसे हाँ बच्चों तुम्हारी है और मैं सब को चॉकलेट तूँगी अब जल्दी से बताओ उस बॉल से किसने उस काच की बोतल को तोड़ा था अरे आंटी वो देखो जो लॉली पॉप खा रहा है न उस कार्टिक ने उस काच की बोतल को जोर से तोड़ दिया था बॉल से आप उसी डाटोगी वो बोतल आपकी थी नहीं नहीं बच्चो मैं डाटोंगी नहीं मैं तो शावाशी दोंगी क्योंकि एक गंदे अंकल ने मुझको उस बोतल में बंद कर दिया था कार्टिक ने उस बोतल को तोर दिया तो मैं वहर आ गई इसलिए मैं आप सब बच्चो को हैंक्यू कहूंगी और हाँ, अपनी मैम को कुछ मत बताना ओ, तो हम अभी कार्थिक को मुलाती हैं कार्थिक, कार्थिक, जल्दी उपर आओ आंटी हमें चॉकलिक देंगी, मैम को मत बताईयो तभी कार्थिक और बागी बच्चे दोनों तरब की उपर की सीट पर बैठ कर चुडेल से बाधे करने लगते हैं और हसने लगते हैं उन दोनों टीचर को भी कुछ पता नहीं चलता लेकिन बीच में ट्रेन एक स्टेशन पर रुपती है जहां रागब को मना करने पर भी वो इस स्टेशन पर चला गया तबी रागब को एक उड़ती हुई पतंग पटरी पर मिलती है जिसे उठाने वो चला जाता है इतने में उसका पैर भंस जाता है और ट्रेन चलने लगती है आँ आँ बचाओ मुझे बचाओ मैं मरने नहीं जाता आँ राकी मोहन भूमिका मुझे बचाओ चुड़ेल आंटी चुड़ेल आंटी रागब पटरी पर भास गया है अब जल्दी से उसे बचालो बना उसके उपर ट्रेन चल जाएगी अरे ये क्या किया रागब तुम सब यही रहना मैं रागब को अभी बचा कर लाती हूँ ट्रेन चलना स्टार्ट हो जाती है इतने में चुड़ेल रागब का पैर चल्दी से निकाल कर उसे उठा लेती है और ट्रेन में ले आती है तब ही रोते हुए रागब कहता है जुप हो जाओ, कुछ नहीं हुआ, खीक हो तुम, मैं हूँ ना, मैंने बचा लिया थेंक्यू चुनेल आंटी, आप नहीं होती, तुम्हें मर जाता अरे ऐसे नहीं बोलते, अगर तुम सब बच्चे बॉल से नहीं खेल रही होते, तुम्हें बाहर नहीं आ पाती, और फिर तुम्हें कैसे बचाती ठीक है आंटी अरे बचो, बहुत देर से तुम्हें देख रही हूँ यह तुम किस से बाते कर रहे हो कुछ नहीं कुछ भी तो नहीं मैम हम तो आपस में बाते कर रहे हैं ठीक है, अब चुब चाब सीथ पर भेड़ जाओ अभी तीन गंटे और है मैम, मुझे और कार्दिक को वाश्रूम जाना है मैम, मुझे भी I go to वाश्रूम, प्लीज अच्छा, बोहित तुम बाकी बचों का ध्यान रखो इन तीनों बच्चों को मैं वाश्रूम से लिजा कर आती है ओके मैम हेमा तीनों को वाश्रूम ले जाती है जो कि दूसरे डिबे के ओर होता है बच्चे एक एक करके वाश्रूम यूज करते हैं वहीं दूसरी तरफ ट्रेन में अचानक से उसी जगा आग लग जाती है आदे बच्चे ट्रेन के दूसरी तरफ होते हैं और आदे बच्चे हेमा के पास ऐसे में बच्चे जोर जोर से रोने लगते हैं और हेमा चलाती है अरे कोई बचाओ हमें, बचाओ, बरना हम जल जाएंगे आह बचाओ, बचाओ अब क्या होगा, हम जल जाएंगे, हम ही मर जाएंगे हाँ मैम, हम ताज महल नहीं दिख पाएंगे कबी भी अरे तुम्हें ताज महल की पड़ी है यहां हमारा ही ताज महल बन जाएगा एक बार इस ट्रेन में भुन गए तो अरे ये क्या दोनों तरफ बच्ची आग में भाजी है मुझे चल्दी से इने बचाना होगा लेकिन अगर मैं इस आग में उतर कर गई चुड़ेल बच्चो दूर हटो यह हमें मार देगी सेर यह हमें मारेंगी नहीं बलकि इन्होंने ही अभी मेरी जान बचाई थी आओ बच्चो जल्दी से इस वाले डिम्मे में पीछे चले जाओ ऐसा बोलकर चुड़ेल बच्चों को दूसरी तरफ भेज देती है और अपनी फूंक से आगे की आग को बचाने की कोशिश करती है आग काफी हद तक कम हो जाती है लेकिन बुचती नहीं है चाहे आग में ही मेरी जान क्यों न चली जाए लेकिन मुझे बच्चों को बचाना ही होगा चुड़ेल उस आग में कूद कर हेमा की तरफ चली जाती है आग में गुसने से वो थोड़ी थोड़ी फिघलने लगती है बच्चों मेरे पास जादा वक्त नहीं है चुड़ेल दो बार उस आग से गुजर कर सब को बचा लेती है और पूरी तरह से बिघल कर जमीन पर गिर जाती है बच्चों तुम ठीक तो होना मैं तुम्हारा शुक्रिया करना जाती हूँ कि तुमने मेरी जान बचाई पैर आंटी हमारी विजी से आपकी ये हलत हो गई अब आप हमें छोड़ कर चली जाओगी क्या जाना तो पड़ेगा बच्चों ये जान भी तो तुमने ही बचाई दी मैंने अपनी जान तुम पर कुर्बान कर दी ऐसा कहकर चुड़ेल पूरी तरह से जलकर गायब हो जाती है ये देखकर सभी बच्चे रोने लगते हैं मोहित और हेमा को कुछ समझ नहीं आता उनके पूछने पर बच्चे उन्हें सब बताते हैं और अगले दिन वो ताज महल देखने पहुंच जाते हैं भूत और चुड़ेल का नारियल ट्रेड ये राती ये मौसम नदी का किनारा ये चंचल हवा और जाने मन इस मौसम में तो इस ट्रेड को उड़ा कर ले जाने का मन कर रहा है एक काम करता हूँ अपनी नारियल की ट्रेड को गुवा ले चलता हूँ पिर वहाँ पर गाना गाएंगे गुआ वाले बीच पर रानी आखे बीच कर ठंडी ठंडी बीर पियेंगे दोनों फूटों खीच कर तभी चुडैल भूत के एक जोरदार थपण मारती है अरे हमारी नारियल की ट्रेन को संबालो नहीं तो प्लैटफॉर्म पर पहुचने से पहले ही वो पत्री से उतर जाएगी अरे जानेवन चिंता क्यों करती हो आज ये ट्रेन कहीं नहीं रुकेगी सीधा जाकर प्लैटफॉर्म पर ही रुकेगी दोनों भूत और चुडैल नारियल की ट्रेन को चलाते हुए प्लैटफॉर्म तक ले जाते हैं जहां वह सभी पैसेंजर्स को नारियल की ट्रेन के अंदर बैठा कर ले जाते हैं आज मैं बहुत खुश हूँ आज मैं अपने सपने को पूरा करने की शुरुआत करने जा रही हूँ अरे जाने मार मैं जब तक तुम्हारे साथ हूँ तुम्हारे सभी सपने पूरे होंगे तभी चुडैल भूत के एक जोरदार तमाचा मारती है और उससे कहती है जब देको लाइन मारते रहते हो और कोई काम नहीं है क्या तुम्हे सही से ट्रेन को चलाओ आज अमावस्या की रात है हमें बारा बजे तक किसी भी हालत में ब्रिज तक पहुँचना है अरे डार्लिंग गुसा क्यो होती हो चला तो रहा हूँ तुम्हारी नारियल की ट्रेन को बूत और चुड़यल ट्रेन को चलाते हुए ब्रिज पर ले आते हैं जिसके बाद ट्रेन ब्रिज पर आकर रुख जाती है तभी ट्रेन के अंदर बैठे सभी पैसेंजर आपस में बात करने लगते हैं आरे इस ट्रेन को क्या हो गया जो यहां पर आकर अचानक से रुख गई अरे मुझे तो इन ट्रेनों का कुछ समझ में नहीं आथा पहले तो यह अजीब औ गरिब तरीके की ट्रेनों को बना देते हैं कभी नारियल की ट्रेन, कभी तर्बूस की ट्रेन तो कभी आम की ट्रेन अब ये नारियल की ट्रेन इस ब्रिज पर आकर क्यों रुकी है भला भगवान ही जाने तब ही वहाँ पर ट्रेन का टीटी पहुँच जाता है जो सभी लोगों से कहता है सभी लोग शांती बनाए रखें मैं अभी ट्राइवर के पास जाकर समस्या पूछ कर आता हूँ तब तक ज़रा शांती पूर्बक अपनी जगा पर मैठे रहे है तीटी जैसे ही ड्राइवर की सीट पर पहुँचता है बहां उसे बहुत ध्यानक चुडैल और भूट दिखाई देते हैं जिने देखते ही तीटी वहीं बेहोश होकर गिरते हुए कहता है ये भगवान ये बूट और चुडैल कहां से आ गए वो भी नारियल की ट्रेन में अरो डारलिंग ये आदमी तो तुम्हारी खुबसूर्थी को देखते ही बेहोश हो गया तब ही चुडैल बूट को एक जोरदार थपर मारती है और कहती है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी खुबसूर्थी का मजाक उडाने की अरे जाने मार जब देखो मुह पर चाटा मार देती हो अब से मैं कुछ कहूगा ही नहीं तब ही आस्मान में मावस्या का चांद निकलाता है जुसके बाद दोनों बूत और चुडैल ट्रेन से निकल के ट्रेन के उपर खड़े हो जाते हैं और अपनी शक्तियों को एक साथ जोड़ने लगते हैं और एक मंत्र का जाप करने रखते हैं मंत्रों के जाप से ट्रेन हवा में उड़ने लगती है और हवा में उरते उरते वह अमावस्या के चांद की तरफ चलने लगती है देखते ही देखते पूरी की पूरी ट्रेन अमावस्या के चांद में समा जाती है जिसके बाद भूत और चुडैल पहले से और जादा शक्ती शाली हो जाते है तो अब नई शक्तियों को पाकर तुम्हें कैसा लग रहा है अरे जानेवल मैं बता नहीं सकता के मुझे कैसा लग रहा है पूरे शनीर में एक अलग सी ताक अथा गई है इतना कहने के बाद भूत और चुड़ैल वहां से गायब हो जाते हैं अगले दिन सुभा न्यूज में नारियल की ट्रेन के गायब होने की खबर चारो तरफ अखबार में छब जाती है ऐसे ही हर रात अमावस्या के दिन एक नारियल की ट्रेन पट्री पर चलती है और पट्री से ही गायब हो जाती है इस बात से सभी लोग बेखबर होते हैं कि आखिर वे नारियल की ट्रेन गायब कहां हो रही है एक दिन एक निरंजन नाम का लड़का रेलवे स्टेशन पर ट्रेन का इंतजार कर रहा होता है कितनी देर हो गई अभी तक कोई भी ट्रेन यहां पर आकर नहीं रुकी आखर आज हो क्या रहा है कभी भी इस स्टेशन पर ट्रेन लेट नहीं होती तब ही दूर से ट्रेन की आवाज आती है ये लोग हो गया इंतजार खतल आखिर कार एक ट्रेन तो आई लेकिन ये ट्रेन दिखने में बहुत ही अजीब है ऐसा लग रहा है जैसे कोई नारियल की ट्रेन चल कर आ रही है जैसे ही ट्रेन स्टेशन परा कर रुखती है निरंजन उससे देख कर कहता है डिखने में बहुत ही अटपटी है लेकिन कोई नहीं मुझे तो ब्रिज पार करकर ये उतरना है रेलवे स्टेशन पर नारियल की ट्रेन को देखकर सभी लोग बहुत जादा डर जाते हैं जिसके बाद कोई भी ट्रेन के अंदर नहीं चड़ता निरंजन इस बात से बेखबर चुपचाप ट्रेन में चड़ जाता है ट्रेन अंदर से पूरी खाली होती है आज पेरमावस्या की रात है आज हमारी साथवी रात है आज की रात हमारा ये सब हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा और हम दोनों बहुत शक्तिशाली हो जाएंगे और फिर हम दोनों इस दुनिया पर मिलकर राज करेंगे राज चुडैल और भूत ट्रेन को चला कर ब्रिज पर ला कर रोग देते हैं निरंजन ट्रेन के रुकने का पता लगाने के लिए ड्राइवर की सीट तक पहुँच जाता है जहां वह एक बहुत ही भयानक चुडैल और भूत को देखता है जिसे देखते ही निरंजन उनसे कहता है बूत और चुडैल वहां से निकल कर जाने ही वाले होते हैं इतने में ही निरंजन उन्हें रोकने के लिए अपने मन ही मन एक जाप करने लगता है जिसके बाद वो दोनों तड़पते हुए वहीं गिर जाते हैं कौन हो तुम? तुम्हारे पास तो हमसे भी ज्यादा शक्तिया हैं बताओ आखिर कौन हो तुम? मैं हूँ तुम्हारा काल और मुझे कई सारे मंत्रों का ज्यान भी है मैं जो चाहूं वो कर सकता हूँ लेकिन तुम दोनों यहां क्या कर रहे हो? और हर अमावस्या की रात को तुम यहां से नारियल की ट्रेन को क्यो गाइब करते हो? हम दोनों पती-पत्नी हैं और हमें बहुत शक्तिशाली होना है ताकि हम शक्तिशाली होने के बाद इस दुनिया पर राज कर सकें और इनसानों को अपना गुलाम बना सकें और इसे लिए हमने चांडाल से शक्तिशाली होने का उपाए बांगा था जिसके बाद उन्होंने हमें बताया कि हर अमावस्या की रात को जब हम नारियल से बनी ट्रेन को अमावस्या के चांद में भेज देंगे तो हमारे अंदर हर बार एक अध्भुट शक्ति उत्पन होगी और ऐसा हमें साथ बार करना था आज हमारी साथवी अमावस्या की रात है ये जो तुम दोनों करने की सोच रहे हो ये तो नामुम्किन है इसलिए मेरी मानों यहां से मुक्त होकर हमेशा के लिए चले जाओ वरना अंजाम इससे भी बहुत ज्यादा बुरा होगा तुझे क्या लगा हम तेरी दमकियों से डर जाएंगे देख अब हम दोनों तुझे अपनी शक्तियों का कमाल दिखाते हैं बूत और चुडैल दोनों मिलकर अपनी शक्तियों को जोड कर सीधा निरंजन के ऊपर वार करने लगते हैं लेकिन निरंजन इसके लिए पहले से ही तयार होता है निरंजन तुरंत अपने मन में एक मंत्र का जाप करता है मंत्रों के जाप से भूत और चुडैल की सभी शक्तियां गायब हो जाती हैं जिसके बाद निरंजन उन दोनों के उपर पवित्र गंगा जल छड़क देता है ऐसा करने से उन दोनों की आत्माई जलने लगती है और देखते ही देखते उन दोनों को वहां से मुक्ति मिल जाती है चुडैल की रंग बिरंगी मुर्गियां आधी रात के समय जंगल में एक चुडैल अपनी रंग बिरंगी मुर्गियों को बेचूंगी जो मेरे साथ हुआ है उसका हिसाब भी चुकता करूंगी आ रही हूँ गाउं वालो मैं लेकिन उससे पहले मुझे इंसानों को मुर्गियों में बदलना होगा तब ही तो बेचुंगी उन्हें ऐसा कहकर चुड़ेल गाउं की ओर जाकर सोते हुए लोगों को अपने जादू से रंग बिरंगी मुर्गी में बदल देती है और उन्हें पिंजरे में डाल कर ले आती है और जब वो रंग बिरंगी मुर्गियां पिंजरे में चटपटाती है तो चुड़ेल हस कर कहती है अगले दिन चुड़ेल अपना रूप बदल कर उन सभी रंग बिरंगी मुर्गियों को पिंजरे की गाड़ी में रख कर गली गली जाकर बेचते हुए कहती है मुर्गिया लेलो मुर्गिया रंग बिरंगी मुर्गिया ताजी ताजी यनोखी मुर्गिया मौतरमा ये मुर्गी कैसे दी है ये तो बड़ी ही सुन्दर है कहां से आई तुम्हारे पास साहब गुटलिया मत गिनो बसाम खाओ ठीक है, मुझे ये गुलाबी और संतरी वाली मुर्गियां दे दो ये लीजे, आपकी दोनों मुर्गियां हरे, मुझे भी दो, मुझे भी दो और मुझे तीन रंग बिरंगा वाली मुर्गियां दे दो जल्दी से हरे, थोड़ा सबर कीजे, एक-एक करके मैं आप सबको आपके सारी मनपसंद रंग बिरंगी मुर्गियां दूँगी हरे बाह आज तो काफी लोग मेरी मुर्गियां खरीदने आए हैं बिचारी मेरे मकसद से अंजान है इस तरह रुपाली एक एक करके सब को उनकी मन पसंद रंग बिरंगी मुर्गियां दे देती है सारी मुर्गियां खत्म हो जाती है तबी शाम में जो जो लोग उसे ले जाते हैं और बना कर खाते हैं वो ही लोग आधी रात में रंग बिरंगी मुर्गी में तबदील हो जाती है और चुड़ेल उन सब की गर्दन पकड़ पकड़ कर अपने पिंजरे में डाल देती है अरे बा, मेरा काम तो और आसान हो गया मेरी रंग बिरंगी प्यारी प्यारी मुर्गियों अखिर चुड़ेल का ये सब करने का क्या खास मकसद हो सकता है वो लोगों को रंग बिरंगी मुर्गियां क्यों बना रही है जानने के लिए कहानी में आगे बढ़ते है अगले दिन चुड़ेल आधी रात में लाई इनसानी मुर्गियों को बेचने जाती है लोग बड़े आराम से उन मुर्गियों को ले लेते हैं और जैसे ही माला नाम की औरत उस मुर्गी को काटने जाती है तो वो मुर्गी बहुत छट पटाती है और अपनी चोच से उसकी आँख में मारकर चली जाती है चुड़ेल पास खड़ी देख रही थी कि वो उस रंग बिरंगी मुर्गी की गर्दन पकड़ कर कहती है ये बोलकर चुड़ेल मुर्गी का अपने जादू से चिकन फ्राई बना देती है बाद में माला और उसका पती रात में यही खाते हैं तभी विराज बोलता है अरे, आज तो तुमने काफी अच्छा चिकन फ्राई बनाया है माला यकीन नहीं हो रहा है कि तुमने बनाया है जूट बोल देती हूँ, वरना ये मुझे हीरो का हार नहीं दिलाएंगे जी, मैंने ही बनाया है वा, ऐसी बात है तो तुम्हारा पेंडिंग हीरों का हार कल आ जाएगा आप सच कह रहे हैं, मुझे हीरों का हार दिलाएंगे हाँ, बिल्कुल ये बोलकर दोनों अपने कमरे में चले जाते हैं वहीं आधी रात को बैड़ पर सोते सोते दोनों रंग बिरंगी मुर्गियों में बदल जाते हैं ये देखकर चुड़ैल उन्हें भी कैद करके फिर से अपने पास ले आती है और वही करती है जो करती आई है दीरे-दीरे लोगों के गाइब होने से उनके परिवार जन परेशान होने लगते हैं एक की मा मुखिया से कहती है अरे मुखिया साहब कुछ तो कीजिए मेरा बेटा का अचानक ही रात से गाइब है अभी तक नहीं मिला हाँ हाँ मुखिया जी मेरी बीवी भी दो-चार दिन से गाइब है मैंने हर जगा तलाश किया लेकिन वो मुझे कहीं ना दिखी आप कुछ करते क्यों नहीं है आप सब परेशान मत हो ये मैं कुछ हल निकालता हूँ अगले दिन चुडैल मुखिया के दर्वाजे पर रंग बिरंगी मुर्गी बेचने आती है मुखिया वो मुर्गी खरीद लेता है जैसी वो खाना खाने जाता है तो उसका कुट्ता उसके चिकन पर जपट्टा मारता है जिसके खाते ही वो एक गुलाबी कलर का मुर्गी बन जाता है ये बात मुखिया को हजम नहीं होती और वो सोने का नाटक करता है तबी चुडेल की नजर मुखिया पर न जाकर मुर्गी पर जाती है और वो मुर्गी को जैसे ही उठाती है मुर्गी का शक यकीन में बदल जाता है और वो मन में कहता है मतलब मेरा शक्स सही था ये सब गाउं में चुडेल का किया धरा है जो मुर्गियां बेच कर लोगों का मुर्गा बना देती है फिर इनसानों को ही खिला देती है ताकि उन्हें बेच सके चुडैल अब तुछ ज्यादा दिन तक इस गाओं में महमान नहीं है ये बोलते ही मुखिया अपने जाने माने प्रसिद्ध तांत्रिक के पास जाकर उसे सब कुछ बता देता है तांत्रिक उसके बेचे हुए एक मुर्गे को घेरे में बिठा कर पूजा करता है तंत्र विद्या से चुडैल न चाहते हुए भी तांत्रिक के बराई घेरे में पहुँच जाती है और बॉखलाई चुड़ेल चिला कर कहती है तुम काले बेली चुड़ेलों का कुछ नहीं हो सकता जब तक हम तांत्रिक भी अपना असली रंग नहीं दिखा दे कुछ बता कर राजी नहीं होती हो अब देखो यह बूलते ही तांत्रिक उतक पर मंत्रों से चड़ी मारता है जिससे चुडैल खुद बाखुद बताने लती है जिससे रंग बिरंगी मुर्गिया बनी और मैंने उन्हें बेचना शुरू किया दुगने दाम में मुर्गिया बिकने लगी इतनी की भीर लग जाती थी कि मुझे ये बोलना पड़ता था अरे अरे आप धक्का मुक्की मत कीजिए ठीक से खड़े रहेए मेरे पर बहुत सारी रंग बिरंगी मुर्गिया है ये लीजे आपको और आपकी ये छे अलग रंगी मुर्गिया दीरे दीरे अमरपाली के आर्थिक स्थिती ठीक हो गई और एक दिन अमरपाली के पड़ोसी गगन, विक्रम, सनम, राजु की लालची नजर उसकी रंग विरंगी मुर्गियों पर थी अमीर बनने के लिए एक रात उसकी रंग विरंगी मुर्गियों को चुराने वो आते हैं मुर्गियों के शोर से अमरपाली बाहर आती है और उनसे लड़ने लगती है चोड़ो मेरी मुर्गियों को, तुमारी हिम्मत कैसे हुई उन्हें चुराने की? हिम्मत तो हुई है अब देख हम भी कैसे अमीर बनते हैं ये बोलते ही गगन के दोस्त चाकू से अमरपाली को मार डालते हैं और कुछ दिन बाद अमीर ना बनने पर उसकी मुर्गियों का चिकन बना कर खा जाते हैं मेरी बेचारी मुर्गियों को बेपाल तुमें मार डाला और का गए और मुझे भी मार दिया उसी का बदला मैं उनसे ले रही हूँ उन्हें ही रंग बिरंगी मुर्गी बना कर इंसानों को बेच कर उन्हें ही किला देती हूँ ले लियाना तुने अपना बदला सभी से उन्हें रंग बिरंगी मुर्गी बना कर अब मैं तुझे इस रंग बिरंगी दुनिया से अलविदा करता हूँ ऐसा कहकर तांतरिक उस दुष्ट चुडैल को एक अभिमंत्रित तैखाने में बंद कर जमीन में दफना देता है जहां किसी का आना जाना नहीं होता और सब पहले की तरह ठीक हो जाता है अंधी लड़की चश्मा लगा कर छड़ी लेकर चल रही थी कि पत्तर की ठोकर खाकर गिर जाती है शुरती के गिरने से उसे पाउ में चोट आ जाती है तभी एक तेज आन्धी में दरावनी चुडैल उसके पास आती है और उठाते हुए कहती है बीटा तो ठीक तो हो ना हाँ ठीक हो पर आप कौन हो शुरती के पूछने पर टुडैल उसके सिर पर हाथ रख देती है तब ही शुरती कहती है माँ मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि आप मेरी माँ हो जबकि वो मुझे जन्म देकर चली गई थी फिर आप वापस कैसे आ सकती है मुझे यकीन नहीं हो रहा बस तुम्हें मैंने एक बार ही गले लगाया था फिर भी तुमने मुझे पहचान लिया सच में मा बेटी का रिष्टा बहुत ही मजबूत एहसास होता है मा आप कैसी दिखती हो मैं तो आपको देख भी नहीं सकती अंधी जो हूँ पर महसूस करने से लग रहा है आप बहुत ही प्यारी होगी अब तो मैं बद्सूरत सी दिखती हूँ चुडैल जो बन गई हूँ गंदे से बाल, लंबे-लंबे दात, लंबे नाखून, पुराने से कपड़े मा जैसी भी हो मेरी मा हो मैंने आपको याद किया और आप मेरे पास आ गई मेरे लिए यही काफी है, मैंने आपको बहुत याद किया मा, पापा बहुत मारते हैं, वो मुझे खाना भी नहीं देते ठीक है, तो आज मैं तुम्हें अपने हाथों से खाना खिलाऊंगी, वो भी जादू करके ये बोलते ही चुडैल मा, अपनी अंधी बेटी के लिए जादू से खाना लाकर, उसे अपने हाथ से खिलाती है कि तबी, उसका पती शंकर, अपनी बेटी को देखकर कहता है अरे नालाइक अंधी कहीं की, मैं तुझे इतनी जगा ढून रहा था, और तु यहाँ पेड़ के पास बैठी है, चपन भोग खा रही है ये खाना यहाँ पर कैसे आया, बता कहां से लाई बाबा, बाबा, मुझे यही मिला है अच्छा, तो तु अब मुझे बेवकूप बनाईगी, ये खाना तो तुझे जादू से बनाया मिल गया ना, अभी बताता हूँ तुझे ये कहते ही शंकर, उसकी छड़ी से ही उसे मारने लगता है, तभी घुस्से से चुड़ेल कहती है ये अभी तक सुदरा नहीं है, इसने मुझे पर भी अत्याचार किया था, और अब मेरी अंधी बेटी पर अत्याचार कर रहा है आज तु मैंसे सबक सिखा करी रहूँगी मा, मुझे बचाओ अब तेरी मा कभी नहीं आईगी, वो तुझे पैदा करके ही चलबसी, अब मैं ही हूँ जो हूँ, और तेरे साथ यही होगा, अंधी कहीं की, जब से पैदा हुई है, मेरी तो किस्मत ही फूट गई है अब तुझे नहीं चुड़ूंगी यह कहते ही, चुड़ेल शंकर को हवा में उठाकर पटकने लगती है, और कहती है जितना तुमने मेरी बेटी को परिशान किया है, उतना अब मैं तुम्हें भी परिशान करूँगी, जोड़ूंगी नहीं मैं तुम्हें कौन है, कौन है, यह आवाज कहां से आ रही है मात करती हो, तुमको मर गई थी ना, अपनी बेटी के लिए मुझे आना ही पड़ा, तबी चुड़ेलू से जमीर पर और पटकने लगती है, मा, मा आप मत मारो बाबा को, देखा, तुम्हारी बेटी तुम्हें मारने के लिए मना कर रही है, और तुम्हारे हात तो अपनी बेटी को मारने से बिलकुल नहीं कापते थे मुझे मत मारू, अरे मुझे दर्द हो रहा है मुझे छोड़ दो, मुझे माफ कर दो हाँ मा, बाबा को माफ कर दो, उन्हें दर्द हो रहा है शुती अपने दर्द के लिए तो इसे एक बार को मैं माफ कर दूँ पर इसने जो तेरे साथ किया है, वो मैं कभी बूल नहीं सकती। मा ऐसा क्या किया है बाबा ने आपके साथ। मैं बताती हूँ बेटा, आज से साथ साल पहले जब तु मेरे घर्व में थी, तो मैं कच्ची केरी बहुत खाती थी। पर इन्हों ने मुझे खाते हुए देखा तो मेरे बाल कीच कर बोला। ये क्या, तु ये कच्ची केरी खा रही है और ये लड़की पैदा करना चाहती है क्या, मुझे बेटा चाहिए बेटा, ये सब खाना बंद कर। आ, शेंकर जी, आप ये क्या कर रहे हैं, चोड़िये, मुझे दर्द हो रहा है, जरूरी नहीं है कि केरी खाने से लड़किया होती है, ये तो हर गर्बवती मा इस समय ये खाती है। अब तु मुझे बताएगी हर चीज, तेरी इतनी हम्मत, अभी बताता हूँ। ये कहते ही वो सारी कैरी बाहर फेट देता है। ये बोलते ही वो नंदिनी को बहुत मालता है, पीठता है और उसके साथवे महीने में उसे बहुत तेज धक्का मार देता है। जिसके बाद नंदिनी अपना पेट पकड़कर गिर पड़ती है और चिलाती है। अह, मेरा बच्चा, मेरा बच्चा, कोई मुझे हॉस्पिटल लेकर चलो, मुझे बहुत दर्ध हो रहा है। नंदिनी, गिर गई है क्या? पता नहीं तेरा बच्चा स्वस्थ है भी या नहीं, मुझे जल्दी से तुझे हॉस्पिटल ले जाना होगा। जहुनी उसे हॉस्पिटल ले जाती है, जहां डॉक्टर उसका चेक अप करके कहता है। ये क्या? आपके हालत इतनी गंभीर कैसे हो गई? बहुत बुरा हुआ आपके साथ, बच्चा बड़ी नाजोक हालत में, अब शायद वो विकलांग भी हो सकता है। क्या? नहीं, ये नहीं हो सकता, डॉक्टर साब मेरे बच्चे को ठीक कर दीजे, बचा लीजे उसे। माफ कीजिएगा, पर आपको अपने ध्यान बहुत रखने की ज़रूरत है। नंदनी तु चिंता मत कर, मैं हो ना तेरे साथ, कुछ नहीं होगा तेरे बच्चे को। घर जाकर नंदनी बहुत एहतियाद बरतती है, पर अगले महीने ही नंदनी की डिलिवरी हो जाती है, और उसे लड़की पैदा होती है। अगर उसे मेरी बेटी के बारे में पता चला तो वो मुझे और मेरी बेटी को जान से ही मार डालेगा। ये कहते ही नंदनी अपनी बेटी को गले से लगाती है कि अपने पती के खौफ से दुनिया से चल बसती है। उसके बाद तुम्हारे बाबा ने ही पता नहीं तुम्हें कैसे पाला है, पर एक बाद तो मैं समझ चुकी हूँ, इस राक्षस ने तुम पर पहले भी अत्याचार किया था और अब भी किया है। हाँ मा, बाबा ने कभी प्यार ही नहीं किया, हमेशा मारा मुझे, अंधा बोला, किसी चीज में मदद नहीं की, पर कोई बात नहीं, शायद मेरी किस्मत ही ऐसी है। ठीक है, पर मेरी नजर तुम पर ही है। ये कहते ही चुडैल कुछ दिनों के लिए गायब हो जाती है। सब अच्छा चल रहा था। पर एक दिन शंकर अपनी बेटी को ट्रक के सामने फेलता चाहता था। पर उस ट्रक के नीचे फुदी आ गया। जिसमें उसके दोनों पैर कट गए। उसकी सारी सेवा उसकी अंधी बेटी ने की। समय पर जैसे दैसे खाना बनाकर छिलाया। दवाई खिलाई घर का काम किया। अपने बाबा को कपड़े पहनाई। तब ही शुदी कहती है। बाबा, आपका खानी का समय हो गया है। बेटा, तु क्यों तक लीफ कर रही है। मैं अपने आप खा लूँगा। अरे पैर कटे है, हाथ नहीं। आज मुझे खुद पर बहुत शरम आ रही है। मैंने तेरे असाथ बहुत बुरा किया। मुझे माफ कर दे बेटा, मैं तुझे मारने जा रहा है और मेरे साथ ऐसा हो गया। अरे मैं बहुत शरम इंदा हूँ। मतलब तुम मेरी बेटी को फिर से मारना चाहते थे। अब मैं तुम्हें जिन्दा नहीं चोड़ूँगी। नहीं मा, बाबा को कुछ मत बोलिये। उन्हें अपनी गल्थी का एसास हो चुका है। और मुझे माफी भी मांगी। नंदिनी, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ रहा हूँ। मैंने अपनी बेटी को कभी नहीं अपनाया, पर आज अपना रहा हूँ। आज के बाद मैं इसे खुश्या ही खुश्या दूँगा। कभी पहले जैसा सलोग नहीं करूँगा। मैं इसका वचन देता हूँ तुम्हें। तुम्हारी बातों पर यकीन तो नहीं है, पर अपनी बेटी के लिए यकीन कर रही हूँ। और अपनी बेटी तुम्हें सौप कर जा रही हूँ। अगर आगे ऐसा कुछ हुआ तो मैं तुम्हें जिन्दा नहीं चोड़ूँगी, याद रखना। ये कहते ही चुडैल हमेशा के लिए अपनी अंधी बेटी को अपने पती के पास छोड़ कर चली जाती है। नीलम को खुद से बात करते हुए एक आदमी सुन लेता है, जो घरीब लोगों की बहुत साहिता करता है। वो आदमी नीलम के पास आता है और उसके पास अपने जूते पॉलिश करवाने के लिए जाता है, जिसके बाद नीलम उसके जूतों को पॉलिश करने लगती है, तब ही आदमी नीलम से कहता है। किस रुपए हो गए जूतों को पॉलिश करने के? साहब केवल दस रुपए हुए हैं। वो आदमी नीलम को पूरे सौ रुपए दे कर कहता है। ये लो, सौ रुपए, रख लो तुम्हारे काम आएंगे। तेरी हिम्मत कैसे हुई मुझे भीग देने की? मैं अपनी मेहनत का कमाती हूँ और अपनी मेहनत का खाती हूँ। इतने में नीलम एक बहुती बहुती बहानक चुड़ैल के रूप में बदल जाती है और उस आदली की गर्दन पकड़ कर उसे हवा में उठा देती है। अब देख मैं तेरे साथ क्या क्या करती हूँ तेरा वो हाल करूँगी कि कोई तेरी मदद भी नहीं कर पाएगा। इतना कहकर चुड़ैल उस आदमी के हाथ पैर तोड़ कर उसे मार देती है। जिसके बाद चुड़ैल अपने मोची का सारा सामार उठा कर वहां से चल देती है। जैसे ही सुबा होती है गाउं के सभी लोग बस स्टेंड पर एक आदमी के शरीर को देखकर बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं। अमारे शहर की ये आठवी मौत है जिसका गुनेगार अभी तक पकड़ा नहीं गया है। आकर कौन है जो इतनी बेरहमी से लोगों को मार रहा है। साहब मुझरिम को पकड़ने की कोशिश पूरी तरह जा दिया है। एक ना एक दिन तो वो मुझरिम हमारे हाथ जरू लगेगा। गाउं में हो रही हत्या के हत्या के हत्यारे को पुलिस चारो तरफ ढूंड रही होती है। लेकिन हत्यारा कोई इनसान नहीं एक बहुत बयानक चुडेल थी। आकर वो चुडेल कौन थी और क्यों इस तरह गाउं के लोगों को बूट पॉलिश करने के बाद मार देती आकर चुडेल क्यों रूप बदल कर लोगों को मार रही थी। सीलंपुर के एक छोटे से गाउं में एक पारवती नाम की लड़की अपनी सास नीलम के साथ रहा करती थी। नीलम पारवती के साथ बहुत बुरा बरताव किया करती थी और अवसे आए दिन ताने देकर कूसत लेकर नीलम के पास आती है। आवाज आती है। इसके चलते नीलम का घर और उसकी सभी प्रॉपर्टी नीलाम में बिक जाती है। और बेचारी नीलम एक गरीबों की तरह जोपड़ी में रहने लगती है। नीलम को कुछ भी समझ नहीं आ रहा होता है जिसके बाद वो भीक मागने के लिए निकल जाती है। भीक मांगते मांगते वो एक बस टॉप पर पहुँझ जाती है जहां वो थोटे से बच्चों मोची का काम करते हुए देखती है। अरे वा, पहले मेरे दिमाग में ऐसा काम क्यों नहीं आया? जिसमें पैसा भी नहीं लगेगा और मैं पैसा भी कमा लूँगी। नीलम से कहता है। नीलम के इतना सुनते ही वो आदमी नीलम को एक लादख खीच कर मारता है जिसकी वज़ासे वो सडक पर जा कर गिरती है। तब ही एक बहुत बड़ा ट्रक आता है, जो उसे कुचल कर वहाँ से चला जाता है। वहीं वो आदमी भी अपनी कार में बैट कर वहां से चला जाता है, जिसके बाद नीलम एक बहुत बयानक चुडैल बन जाती है। जाती है और लोगों का इंतजार करने लगती है। अगर तुटी पुटी चपल है तो उन्हें से लवालो केवल 10 रुपे में, कोई भी काम करवाओ। तब भी वहां पर एक बाला जी का भक्त आता है, जिसकी चपल तूट जाती है। अरे बहन जी, जरा मेरी चपल जोड़ दो, पता नहीं कैसे अचानक ही चपल तोट गई। आप बैठिये, मैं अभी आपकी चपल जोड़ कर देती हूँ। निलम बाला जी के भक्त की चपल जोड़ने लगती है, देखते ही देखते, वो चपल जोड़ देती है, और जैसे ही वो बाला जी के भक्त को उसकी चपल पकड़ाती है, उसे एक बहुत जोर से करंट लगता है, जिसकी वजा से वो एक चुड़ेल के रूप में आ जाती मुझे इतनी जोर का जटका क्यों लगा इसका मतलब तू ही वो चुड़ेल है जिसके बारे में पूरे गाउं में चर्चे हो रहे है अरे मैं बाला जी का भक्त हूँ क्या तुझे मेरी वेश बोशा से मेरी पहचान नहीं होई क्या करने आया है तू यहाँ पर चला जा नहीं तो तेरे टुकडे टुकडे कर दूंगी देख चुड़ेल मैं तुझे प्यार से कहता हूँ यहाँ से चली जा और लोगों को मारना बंद कर दे तू कौन होता है मुझे यहाँ से बगाने वाला मैं यहीं रहूंगी और हमेशा यहां मुझी का काम करती रहूंगी मुझे यहाँ से कोई नहीं भगा सकता इतना कहकर चुड़ेल बाला जी के भग्त के ऊपर अपनी शक्तियों दोरा वार करने वाली होती है लेकिन बाला जी का भग्त उसी औकशण अपने मन में